हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर हमें रैशनल नंबर्स का HCF और LCM निकालना हो तो किस तरीके से निकाला जाता है। जैसे कि आपको यहाँ पर नंबर दे रखे हैं two by three, three by ten और फोर बाई फिफ्टीन। इनका अगर हमें HCF भी निकालना हो और LCM भी निकालना हो, ठीक है, तो हम किस तरीके से निकालेंगे उसके लिए आपको ये फॉर्मूला याद रखना है। अगर हमें इन तीनों रैशनल नंबर का LCM निकालना हो तो हम क्या करेंगे, LCM निकालेंगे न्यूमिनेटर, मतलब कि जो ऊपर वाले नंबर है दो, तीन और चार, ठीक है। तो हमें सबसे पहले LCM निकालना पड़ेगा दो का, तीन का और चार का। फिर अपॉन में क्या है, HCF ऑफ डिनोमिनेटर, मतलब जो नीचे वाले नंबर है उनका HCF। तो हम HCF निकालेंगे किनका, तीन का, दस का और पंद्रह का। तो जो भी सॉल्व करके हमारा आंसर आएगा वो इन तीनों रैशनल नंबर का LCM होगा। इसी तरीके से अगर हमें HCF निकालना है इन फ्रैक्शन वाले नंबर का, तो हमें करना क्या पड़ेगा, ऊपर वाले नंबर का हमें HCF निकालना पड़ेगा। HCF निकालना पड़ेगा दो का, तीन का और चार का, और डिनोमिनेटर में LCM निकालना पड़ेगा हमें तीन, दस और पंद्रह का, ठीक है। तो इस फॉर्मूले की मदद से हम इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। आइए अब कुछ क्वेश्चन देखते हैं। ये जो क्वेश्चन है हमारा HTET में पूछा गया है, तो इसमें क्या बोला गया है, हमें निकालना है least common multiple of two by three, three by five, four by seven and nine by thirteen. Least common multiple होता है हमारा LCM, ठीक है। तो हमें LCM निकालना है। तो LCM के लिए हम क्या करेंगे, हमें सबसे पहले ऊपर वाले नंबर का दो, तीन, चार और नौ का हमें निकालना पड़ेगा LCM। LCM निकालना पड़ेगा दो का, तीन का, चार का और नौ का, और बटे में क्या आएगा, इन नीचे वाले नंबर का HCF। तो HCF निकालना पड़ेगा हमें तीन, पाँच, सात और तेरह का, ठीक है। तो LCM कैसे निकालते हैं वो देख लेते हैं। तो उसके लिए हम सारे नंबर को एक साथ लिख देते हैं, दो, तीन, चार और नौ। इसको दो से करा, एक, तीन, दो, ये हमारा नौ का नौ रहेगा। फिर दो से हो रहा है तो एक, तीन, ये एक आएगा, ये नौ का नौ। फिर तीन से करेंगे वन, वन, वन और थ्री, और फिर तीन से करा। लास्ट में हमारे पास एक एक बच गया है। तो हमारा जो LCM होगा इन चारों का मल्टीपल होगा, ठीक है। और वो क्या आ जाएगा हमारा, दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, तो ये हमारा छत्तीस आ गया बटे में। HCF निकालना है हमें इन चारों का, तीन, पाँच, सात और ग्यारह का। तो इसमें कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं है तो वन आएगा, ठीक है। तो छत्तीस इसका LCM हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं एक और। अब इस क्वेश्चन में हमें इन तीनों का जो फ्रैक्शन में दे रखे हैं, दो बट्टे पाँच, तीन बट्टे दस और चार बट्टे पंद्रह। HCF भी निकालना है और LCM भी निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, HCF निकाल लेते हैं। तो HCF अगर हम निकालते हैं, सबसे पहले हम निकाल रहे हैं इन तीनों का HCF, तो उस केस में हम क्या करेंगे, ऊपर वाले नंबर का HCF लेंगे। तो HCF निकालना पड़ेगा दो, तीन और चार का, और बटे में आ जाएगा हमारा LCM किसका, नीचे वाले नंबर का, पाँच, दस और पंद्रह का, ठीक है। अब यहाँ पर दो, तीन और चार का अगर मैं HCF निकालूं तो हमारे पास एक आएगा। HCF निकालना आपको आता है, इसमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है तो एक आएगा। और LCM निकालेंगे पाँच, दस और पंद्रह का, तो जो एच LCM होगा इन तीनों का वो होगा तीस, ठीक है, तीस होगा। LCM निकालना भी आपको आता है, तो एक बटे तीस जो है ये हमारा इन तीनों का क्या होगा, HCF होगा, ठीक है। इसी तरीके से अगर हमें LCM निकालना हो तो उस केस में हम क्या करेंगे, ऊपर वाले नंबर का हम LCM निकालेंगे। LCM निकालना पड़ेगा दो, तीन और चार का, और नीचे वाले नंबर का हमें HCF निकालना पड़ेगा। तो नीचे हमारे पास है पाँच, दस और पंद्रह। अब ऊपर वाले नंबर का LCM निकालें दो, तीन और चार का, तो ये कितना आएगा, बारह आएगा। आप LCM निकाल सकते हैं, बारह आएगा, ठीक है। और HCF नीचे जो आएगा वो पाँच आएगा, ठीक है। ये आ गया हमारे पास। तो हमारे पास इन तीनों का जो LCM है वो हमारा बारह बटे पाँच है और HCF है वो एक बटे तीस है। तो इस तरीके से हम फ्रैक्शन वाले नंबर का HCF और LCM निकाल सकते हैं। तो उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.